अब विपक्ष की चेहरे को लेकर मची होड़ विपक्ष में कौन नेथा सर्वपरी कैसे होगा तै क्या इसी लड़ाई में हार जाएगा विपक्ष फिर बीजेपी की जीत होगी निश्चित कि 2024 से पहले वैसे तो भी बहुत से विधान सभा चुनाव बीच में हैं लेकिन तैयारी अब सब लोग सभा चुनाव की ही करने में लग गए क्योंकि सवाल एक जो बहुत बड़ा और एहम खड़ा हो गया है वो ये कि नरेंद्र मोदी के सामने विपक्ष का चहरा कौन होगा 2024 में जब चुनाव होगा तो इस लड़ाई में विपक्ष की तरफ से मोर्चा कौन समभा लेगा परेशानी ये है कि हर बड़ा नेता अपने आपको इस पत के काबिल समझता है फिर चाहे वो ममता बैनर जी हो या फिर बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार और फिर राहुल गांधी कहां पीछे रहने वाले है कॉंग्रिस देश की सबसे पुरानी पार्टी है तो कोई तो चहरा कॉंग्रिस से भी इस पत के लिए निकाला ही जाएगा ऐसे में दोविधा की स्थिती बनी है क्यूंकि किसी एक चहरे पर सर्वसम्मत्ती होना मुम्किन नहीं लग रहा और मुम्किन होगा नहीं तो फिर विबक्ष एक साथ कैसे होगा हलांकि एक मत होने की कोशिश जरूर की जा रही है इसी सिल्सिले में नितीश कुमार से मिलने पहुंचे थे तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदुशेखर राओ यहां उन्होंने देश में चल रही समस्याओं के लिए केंदु सरकार को जमिदार ठेराते हुए भाजपा मुक्त भारत का वाहन किया यह सब पठना के एक सम्वादाता सम्मेलन में हो रहा था सब कुछ ठीक था केसियार के आने से नितीश कुमार भी जोश से लबरेज थे अभी अभी बिहार में नई सरकार भी तो नितीश कुमार ने बना कर खड़ी की है नितीश को लग गया थे कि कम से कम केसियार का तो वोट उनके ही पक्ष में आने वाला है भई व्यस्तता में से समय निकाल कर वो उन से मिलने आए हैं। लेकिन ये क्या? केसियार का वोट तो नितीश को है ही नहीं, वो तो किसी और को प्रधानमंत्री के रूप में देखते हैं। हमारे इस दावे का आधार है केर चंडरुशेखर राओ का एक सवाल को टाल जानव। काफी एहम सवार। केसियार से समवादाता समयलन में पूछा गया था कि सयुक्त विपक्ष का नितुरित्व कौन करेगा, क्या उसमें कॉंग्रिस को शामिल किया जाएगा। ये सवाल सुनते ही बैठे नितीश तो खड़े हो गए। तब केसियार ने उनका हाथ पकड़ कर उन्हें बिठा लिया। और नितीश कुमार की तारीफ तो की, बिहार की विकास में उनके योगदान को लेकर भी कई सरहनिये शब्द कहे। लेकिन वो नहीं कहा जिसे सुनने के लिए नितीश कुमार उचसाहित है। केसियार ने कहा, नितीश कुमार की इचसाहित की देश में जितनी भी विपक्ष की पार्टियां हैं, उन्हें एक कर देश को भाच्पा मुक्त भारत बनाना होगा। केसियार ने ये भी कहा, एंडिये के खिलाफ हम सभी एक जुठ हैं और नेता कौन होगा, ये हम सब मिलकर तै करेंगे। हालंकि कॉंग्रेस विपक्षी दलों के साथ खड़ी है कि नहीं इस सवाल को केसियार टाल गए। और कहा, जब सब लोग साथ बैठेंगे तब इस विशय पर बात होगी। यहां दोनों ने मिलकर संग मुक्त भारत का नारा भी दिया। लेकिन ऐसा लगा, जैसे नितीश की उमीदों पर केसियार ने पानी फिर दिया। केसियार ने कहा, इन चीजों पर समय आने पर फैसला लिया जाएगा, हमें कोई जल्दी नहीं है। फिर बारी थी थर्ड फ्रंट वाले सवाल की। तिलंगाना के मुक्हमंत्री से पूछा गया कि हर चुनाव में थर्ड फ्रंट बनाने की बात होती है। क्या इस बार मोदी के खिलाफ इपक्षी पार्टिया एक हो सकेंगे। इस सवाल का जवाब केसियार देते कि इससे पहले ही नितीश कुमार ने सवाल काटती है। और कहा कि थर्ड फ्रंट नहीं बलकि ये में फ्रंट बनेगा। कुलमिलागल केसियार ने नितीश से नजदी की तो बढ़ानी चाही। नितीश को अपने साथ तो लेना चाहा लेकिन उनके नाम पर मोहर लगाने के हर सवाल को या तो टाल गए या फिर सवाल का जवाब ही कुछ और दे दिया। नितीश की तारीब तो की लेकिन पीएम पत के लिए प्रोजेक्ट करने के नाम पर चुपी साथ गए। का सामना करना है तो विपक्ष को पूरी घनिश्टिता के साथ एक साथ आना होगा। अपने अहंकार को सारे गिले शिक्वे मिटा कर साथ आना होगा। नहीं तो फिर विपक्ष का वही हाल होगा जो साल 2019 में हुआ था। या फिर आपको लगता है कि इस बार नरेंद्र मोधी के खिलाफ विपक्ष कोई कमाल तो जरूर दिखाएगा। इस पर आपके विज़ार हमारे साथ जरूर साचा करें।